Darkroom जो आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, उसका आपका फर्स्ट टॉपिक आता है layout of the dark room. That means कि जो होल ओवर आपका जो Darkroom है उसके बारे में इंट्रोडक्शन है यहाँ पे पूरा कि किस तरीके से Darkroom होना चाहिए। लेआउट का मतलब क्या होता है, उसकी डिजाइन कैसी होनी चाहिए, ठीक है, उसकी साइज क्या होनी चाहिए, उसकी वॉल्स कैसी होनी चाहिए, ऑल ओवर जो आपका Darkroom है वो होता है क्या है, और दूसरी बात कि वो कैसा होना चाहिए। आइडियल Darkroom के बारे में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है, कोई भी टॉपिक अपन स्टार्ट करते हैं तो उसको उसके इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया जाता है। तो यहाँ पे भी हम सबसे पहले Darkroom के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे, देन हम इसके एक एक कंपोनेंट को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन की, ठीक है। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हम ये बात करेंगे आज कि Darkroom होता क्या है। ऑब्वियसली आपका जो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट है उसके अंदर Darkroom क्या होता है। रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में कई रूम आएंगे आपके, ठीक है, एक्सरे रूम वगैरह। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन बात करेंगे Darkroom की, ठीक है। Darkroom एक ऐसा कमरा है, ठीक है, जिसके अंदर फिल्म को प्रोसेस किया जाता है। अब ये चीज़ें अपन ने पढ़ी है कि फिल्म प्रोसेसिंग क्या होती है। ऑब्वियसली बात है, फिल्म की बात की तो यहाँ पे रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म की बात की जा रही है, ठीक है। एक होता है आपका रेडियोलॉजी के अंदर एक्सरे रूम, ठीक है। एक्सरे रूम वो रूम होता है जहाँ पे आप पेशेंट का एक्सरे करते हो, that means patient की बॉडी की ऑर्गन्स की इमेजेस लेते हो, ठीक है। इमेजेस लेने के बाद में उस जो आपकी रेडियोग्राफिक फिल्म होती है उसको प्रोसेस कराया जाता है, उसको दूसरे रूम में कराया जाता है। तो वो जो रूम होता है उसे Darkroom बोला जाता है, ठीक है। अब अपन यहाँ पे एक मेन चीज़ और पढ़ते हैं कि आपका जो Darkroom है इसका नाम Darkroom क्यों रखा गया। Darkroom का मतलब, डार्क का मतलब होता है अंधेरा, ठीक है। डार्क रूम यानी कमरा, अंधेरा कमरा है फिर अंधेरी कमरा। ये इसलिए बिकॉज जो आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म है, ठीक है, उसके बारे में आपको पता होगा कि radiographic x ray film light sensitive होती है। दैट मीन्स वो लाइट से सेंसिटिव होती है, अगर आप उसको लाइट में लेके जाओगे तो वो ख़राब हो जाएगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि हम एक्सरे फिल्म को ऐसे कमरे में प्रोसेस कराएंगे जहाँ पे अंधेरा हो, ठीक है। और इसी वजह से Darkroom को अंधेरी कमरा या फिर इस रूम को जहाँ पे फिल्म प्रोसेस कराते हैं इसको Darkroom कहते हैं, ठीक है। The dark room is a film processing room. Darkroom एक फिल्म प्रोसेसिंग रूम है, ठीक है। Darkroom एक ऐसा कमरा है, एक ऐसा रूम है जिसके अंदर हम रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म को प्रोसेस कराते हैं, ठीक है।
It is located adjacent to the x-ray room. Dark room हमेशा एक्सरे रूम के पास में लोकेट होता है, मतलब बनाया जाता है। अब क्यों बनाया जाता है? जैसे कि आपको पता है कोई भी रेडियोग्राफर है, कोई भी वर्कर है, उसको क्या करना है, एक्सरे फिल्म को प्रोसेस कराना है Darkroom में और उसको इमेज लेनी है एक्सरे रूम में, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों के बीच में डिस्टेंस रखते हैं, गैप रखते हैं, तो उस वक्त क्या होगा कि रेडियोग्राफर को ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। एक किसी भी प्रोसीजर के लिए वो कभी एक्सरे रूम में जाएगा, फिर वो दोबारा Darkroom में आएगा, that means उसकी वॉकिंग डिस्टेंस ज़्यादा होती है, जिससे वो ज़्यादा परेशान होता है। तो इस वजह से इन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए हम एक्सरे रूम और Darkroom दोनों को पास-पास बनाते हैं, ठीक है। It must have sufficient space about ten into ten into cubic foot. यहाँ पे अब अपन ने बात की है कि Darkroom की मिनिमम साइज कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे साइज की बात की गई है ten into ten into ten cubic feet. Ten feet उसकी लंबाई होनी चाहिए, टेन फीट उसकी चौड़ाई होनी चाहिए और टेन फीट ही उसकी हाइट होनी चाहिए। A red light at the entrance of the dark room is essential so that it will indicate the work is in progress inside. That means आपको पता है कि आपका Darkroom है, उसके अंदर आप एक्सरे फिल्म को प्रोसेस कराओगे, एक्सरे फिल्म आपके लाइट सेंसिटिव है, तो ऑब्वियसली बात है जैसे कि आप प्रोसेस करा रहे हो और अगर कोई दूसरा पर्सन Darkroom में एंटर होता है तो उस वजह से वहाँ पे क्या हो सकती है, लाइट एंटर हो सकती है उसके साथ में अंदर, ठीक है। तो ये सब कि जब बाहर से जो कोई पर्सन आ रहा है उसको ये पता चले कि अंदर वर्क चल रहा है नहीं चल रहा है, इस वजह से एंट्रेंस के ऊपर एक रेड लाइट लगाई जाती है, ठीक है। वो रेड लाइट इंडिकेट करती है कि अंदर कोई ना कोई वर्क प्रोग्रेस में है या फिर नहीं है, तो या फिर उसको एंटर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए हम एक रेड लाइट को Darkroom के एंट्रेंस पे लगाते हैं, जिससे हमें ये पता चल सके कि अंदर वर्क चल रहा है या नहीं चल रहा है, ठीक है, ताकि हम अपनी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म को लाइट से बचा सके। अगर आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म लाइट में जाती है तो ख़राब हो जाएगी, और जैसा कि आपको पता है कि रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म के अंदर आपके सिल्वर हैलाइड्स के क्रिस्टल्स पाए जाते हैं, तो ऑब्वियसली बात है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है और हम उसको ख़राब होने नहीं दे सकते, ठीक है। Everything must be done to ensure that no light from outside can penetrate into the dark room, even with when anyone leaves or enters, ठीक है। अगर हम हर एक चीज़ की बात करें, ऑल कंडीशंस के यहाँ पे बात की जाती है, डोर सिस्टम, विंडोज़ आपके या फिर वॉल, ठीक है, जो भी सिस्टम है Darkroom का सारा का सारा सिस्टम, चाहे अपन आप लाइटिंग की बात करो चाहे इल्यूमिनेशन की बात करो, हर सिस्टम ऐसा होना चाहिए कि that no light from outside can penetrate into the dark room. That means कि बाहर से कोई भी लाइट Darkroom के अंदर एंटर नहीं होनी चाहिए। अगर बाहर से Darkroom में लाइट एंटर होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि आपकी एक्सरे फिल्म खराब हो सकती है, ठीक है। Even when anyone leaves और एंटर्स, यहाँ तक कि अगर कोई अंदर आ रहा है या फिर Darkroom से बाहर जा रहा है उस वक्त भी लाइट एंटर नहीं होनी चाहिए। अब आप लोगों के दिमाग में एक सवाल आ रहा है कि जो अपना नॉर्मल एंट्रेंस होते हैं, Darkroom नहीं, अपने जो नॉर्मल रूम्स के जो एंट्रेंस होते हैं उनमें तो जब आप एंटर करोगे, लीव करोगे तो पता है कि आपको बाहर से लाइट अंदर आएगी। That means यहाँ पे स्पेशल टाइप के डोर लगाए जाते हैं। ऐसे डोर सिस्टम होते हैं जिसके अंदर ना तो लाइट बाहर से अंदर आती है और ना अंदर से बाहर जाती है, ठीक है। In order to prevent electric shock और metallic objects must be earthed. Obviously बात है Darkroom के अंदर बहुत सारे मेटेलिक ऑब्जेक्ट्स होंगे, ठीक है, तो वो जो मेटेलिक ऑब्जेक्ट्स हैं उन सबको अर्थ किया जाता है ताकि रेडियोग्राफर को किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रिक शॉक लगने का कोई भी रिस्क ना हो, ठीक है। The entrance of the Darkroom must be light tight and is provided with interlock doors. जैसा कि अभी अपन ने बात की कि Darkroom की जो एंट्रेंस होती है वो स्पेशल टाइप की होती है, ठीक है, तो अब उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप डायग्राम के अंदर देख रहे हो Darkroom का लेआउट, एक डिजाइन बनाया है कि किस तरीके से आपका Darkroom होता है। स्टार्टिंग में आपका एंट्रेंस है, एंट्रेंस से एंटर करते आपके आप लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हो यहाँ पे पास बॉक्स है, ठीक है, पास बॉक्स बनाया है। उसके ऊपर आपका है ड्राइंग रैक, साइड में आपके यहाँ पे developing and washing tank, just उसके नीचे आपके ड्राई वर्क बेंच है, ठीक है। ड्राई वर्क बेंच के पास में आपके फिल्म हैंगर्स हैं और कैसेट हैच है। अब इन सब कंपोनेंट्स के बारे में हम इस टॉपिक के अंदर अच्छे से डिस्कस करेंगे कि ड्राइंग रैक क्या होती है या फिर ये ड्राई वर्क बेंच क्या होती है, पास बॉक्स क्या होता है, इन सब के बारे में यहाँ पे हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। ये आपका एक नॉर्मल लेआउट है, नॉर्मल डायग्राम है, आइडियल Darkroom कैसा होता है या फिर आइडियल Darkroom कैसा होना चाहिए, ठीक है।
Now we will discuss about the doors first of all. सबसे अपन पहले अपन यहाँ पे बात करेंगे डोर सिस्टम की। There are three possible systems for ensuring safe access into the dark room. यहाँ पे मेनली तीन प्रकार के डोर्स अपन लगा सकते हैं, ठीक है, अरेंज कर सकते हैं, जिससे ये तीनों डोर्स इस प्रकार के होते हैं कि आप सेफली Darkroom के अंदर एंटर कर सकते हो। That means आप एंटर करोगे बट बाहर से कोई भी लाइट एंटर नहीं करेगी। अब इन तीनों के नाम क्या है? फर्स्ट आता है आपका लॉक एंट्रेंस, सेकंड आता है रिवॉल्विंग डोर और थर्ड आता है लेब्रिंथ मेज और मेज, ठीक है। That means कि ये तीनों सिस्टम्स या फिर तीनों डोर सिस्टम ऐसे सिस्टम है जिनमें बाहर से कोई भी लाइट Darkroom के अंदर एंटर नहीं होती है और आपकी जो रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म होती है उसको आप लाइट से बचा सकते हो, ठीक है। तो that means ये आपके कुछ स्पेशल डोर्स हैं, इनके बारे में आज हम डिटेल में पढ़ेंगे कि लॉक एंट्रेंस क्या होता है, रिवॉल्विंग डोर क्या होता है और the labyrinth और मेज क्या होता है। इन तीनों डोर सिस्टम के बारे में अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे। Now first of all we will discuss about the lock entrance. सबसे पहले यहाँ पे हम बात करेंगे आज लॉक एंट्रेंस की, ठीक है। The lock entrance. अब लॉक एंट्रेंस में क्या होता है ये समझो पहले। अपन नॉर्मल या फिर सिंपल लैंग्वेज के अंदर यहाँ पे डिस्कस करें तो लॉक एंट्रेंस के अंदर क्या होता है, आपके दो डोर लगाए जाते हैं, ठीक है। That means एक एंट्रेंस पे यहाँ पे कितने डोर होंगे, दो डोर होंगे। अब दो डोर होंगे तो वहाँ पे क्या होगा, जब आप बाहर से एंटर करोगे तो जैसे ही आप फर्स्ट डोर को ओपन करते हो आप अंदर एंटर हुए, उस वक्त क्या आपका जो दूसरा डोर है वो क्लोज है, that means Darkroom में लाइट अंदर एंटर नहीं हुई, ठीक है। आप अंदर गए, आपने फर्स्ट डोर को क्लोज किया, then आपने क्या किया, सेकेंड डोर को ओपन किया। जब आपने सेकेंड डोर को ओपन किया उस वक्त आपका फर्स्ट डोर क्लोज था, तो इस वजह से Darkroom के अंदर लाइट एंटर नहीं हुई। सेम प्रोसेस जब आप Darkroom से बाहर जाते हो तब करते हो, तो इस वजह से इस डोर सिस्टम के अंदर लाइट ना तो बाहर से अंदर एंटर करती है ना अंदर से बाहर जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करेंगे Darkroom में हमारी लाइट होती ही नहीं है, तो अपन अंदर से बाहर की बात नहीं कर सकते। केवल यहाँ पे अपन बात करेंगे कि बाहर से कोई भी लाइट एंटर नहीं होती है। और लॉक एंट्रेंस में समझ में आया कि यहाँ पे दो डोर सिस्टम होते हैं, मतलब दो डोर लगाए जाते हैं, एक ही सिस्टम में यहाँ पे दो डोर्स पाए जाते हैं, ठीक है। Two doors placed one behind the other.
With enough space between them to allow one person to enter, close the outer door before opening the inner one. That means कि दो डोर लगाए जाते हैं, एक के पीछे एक, with enough space between them. उन दोनों के बीच में इतना स्पेस होना चाहिए, पर्याप्त जगह होनी चाहिए, ताकि वहाँ पे कोई भी एक पर्सन स्टैंड करके खड़ा होके एक डोर को क्लोज कर सके और दूसरे डोर को ओपन कर सके, ठीक है। That means दोनों के बीच में पर्याप्त जगह होनी चाहिए। In order to prevent one of two doors from being left open by someone in a hurry, a bell or buzzer is installed which continues to ring as long as one of the door is open. अब होता क्या है कि इस सिस्टम के अंदर मान लो गलती से किसी भी पर्सन ने या फिर आपका जो वर्कर है या फिर रेडियोग्राफर है वो जल्दी में था थोड़ा सा, ठीक है, और जल्दी के कारण वो क्या कर गए कि डोर को क्लोज करना भूल गया। दोनों डोर में से कोई भी एक डोर वहाँ पे उसने ओपन छोड़ दिया। अपन बात करते हैं कि इनर वन की वो अगर जो आपका अंदर वाला जो डोर है अगर वो ओपन छोड़ के चला जाता है बाहर, then क्या होगा, जब वो बाहर से एंटर करेगा, जैसे वो बाहर के डोर को खोलेगा, अंदर वाला ओपन था, सीधी लाइट, लाइट अंदर एंटर कर जाएगी और जितनी भी आपकी एक्सरे फिल्म्स पड़ी हैं वो सारी की सारी ख़राब हो जाएंगी। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए क्या किया जाता है, वहाँ पे उस डोर सिस्टम के अंदर एक बेल लगाया जाता है, एक बजर लगाया जाता है, ठीक है। उस बेल और बजर का क्या काम होता है, जब दोनों डोर में से कोई भी अगर एक डोर ओपन रह जाता है तो वो बजर कंटिन्यूअस रिंग करता है, that means लगातार वो बजता रहता है जब तक कि आप दोनों दरवाजों को बंद नहीं कर देते, ठीक है। In order to prevent one of two doors from being left open by someone, that means कि किसी से भी जल्दबाजी के अंदर दरवाज़ा खुला ना रहे, इस वजह से वहाँ पे एक बेल और बजर लगाया जाता है जो कि कंटिन्यूअस रिंग करता है as one of the door is open. जब तक दोनों में से एक डोर भी ओपन रहेगा वो लगातार बजता रहेगा। There are also mechanical or electrical system ensuring that it is impossible to open door as long as the other one is completely closed. यहाँ पे एक सिस्टम और भी लगाया जाता है, ठीक है। That means कि आप जब तक फर्स्ट डोर को क्लोज नहीं करोगे आप सेकंड को ओपन नहीं कर सकते। दोनों में इलेक्ट्रिकल या फिर ऐसा एक मैकेनिकल सिस्टम लगाया जाता है जिसके कारण आप दोनों डोर्स को एक साथ कभी भी ओपन नहीं कर सकते, ठीक है। एक डोर को ओपन करने के लिए आपको इंश्योर करना होगा कि आपका जो दूसरा डोर है या फिर दूसरा जो दरवाज़ा है वो आपका कंप्लीटली क्लोज्ड है या नहीं, ठीक है। ये सिस्टम इस चीज़ को इंश्योर करता है। जब तक आपका उनमें दोनों दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा कंप्लीटली क्लोज नहीं होगा आपका दूसरा दरवाज़ा कभी भी ओपन नहीं होगा। तो ऑब्वियसली बात है आपको समझ में आ रहा होगा कि हम एक्सरे फिल्म को बचाने के लिए, that means कि Darkroom में लाइट ना एंटर हो, उसके लिए अपन कितने एडवांस टाइप के सिस्टम्स यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं जिससे कोई भी लाइट बाहर से अंदर की तरफ एंटर ना हो सके, ठीक है।
That means आपका डोर लॉक एकदम सिंपल है, कुछ नहीं होता यहाँ पे, केवल दो डोर होते हैं, दोनों के बीच में पर्याप्त जगह होनी चाहिए जिससे वहाँ पे कोई भी एक पर्सन एंटर करके एक दरवाजे को खोल सके और दूसरे को बंद कर सके, ठीक है। एक बेल और बजर लगाया जाता है जिससे आपको ये पता चल सके कि कोई भी दरवाज़ा ओपन है या नहीं है। और लास्ट, दोनों के बीच में एक मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल सिस्टम लगाया जाता है जिससे दोनों दरवाजे एक साथ कभी भी ओपन ना हो। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, अंदर की साइड Darkroom है और बाहर की साइड आपका कॉरिडोर है। एक दरवाज़ा यहाँ पे कॉरिडोर पे लगा हुआ है और एक दरवाज़ा Darkroom के अंदर की साइड लगा हुआ है। दोनों के बीच की स्पेस की बात करें तो स्पेस की विड्थ, that means चौड़ाई आपकी मिनिमम एक मीटर होनी चाहिए और लेंथ कितनी होनी चाहिए, मिनिमम एक पॉइंट दो मीटर, ठीक है। दोनों दरवाज़ों के बीच में यहाँ पे electrical that means mechanical system लगा होता है जो दोनों दरवाज़ों को एक साथ ओपन नहीं होने देता। और यहाँ पे बेल और बजर भी लगा होता है जो क्या करता है, आपको इंडिकेट करता है रिंग करके कि कोई भी दरवाज़ा ओपन है या नहीं है। तो ये आपका जो सिस्टम है ये लॉक एंट्रेंस कहलाता है। इसको आप डायग्राम से यहाँ पे समझ सकते हो। Now we will discuss about the second door which is known as the revolving door. The revolving door, अगर हम रिवॉल्विंग डोर की बात करें यहाँ पे तो आपका रिवॉल्विंग डोर सबसे ज़्यादा सिंपल होता है, ठीक है। और यह आपने बहुत जगह देखा भी है। नॉर्मली जो पार्क का जो एंट्रेंस होता है आपका, या फिर कोई भी पब्लिक एरियाज, पब्लिक प्लेसेस जिनका एंट्रेंस आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे एक रिवॉल्विंग डोर लगा होता है, रिवॉल्विंग सिस्टम होता है जिसके अंदर से आप रिवॉल्व होते हुए अंदर की तरफ एंटर करते हो। Same as like this Darkroom के अंदर भी लगाया जाता है, ठीक है, ताकि लाइट बाहर से एंटर ना हो सके, ठीक है। This system is good, looks simpler, this means all possibility of errors are excluded. जैसा कि आपको पता है कि कोई भी अगर आपका सिस्टम हो, अगर वो अच्छा है और दिखने में अच्छा है आपका और सिंपल होता है तो ऑब्वियस सी बात है कि उसके अंदर एरर्स आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पे भी आपका जो रिवॉल्विंग डोर है वो सिंपल होता है, दिखने में भी अच्छा होता है, तो that means यहाँ पे एरर्स आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। It is just like the entrance you see in the park और पब्लिक एरियाज। ये एज it is वैसा ही होता है जैसा कि आप लोग पार्क का एंट्रेंस देखते हो और पब्लिक एरियाज का एंट्रेंस आप लोगों ने देखा है। When a person is in a very great hurry, it is still not the ideal system. एक इसका डिसएडवांटेज ये है कि कोई भी पर्सन या फिर वहाँ पे जो आपका रेडियोग्राफर या वर्कर है, अगर वो जल्दी में हो तो वो ये सिस्टम फॉलो नहीं कर सकता। इसके अंदर से आप जल्दी में एंटर नहीं हो पाओगे। This system has the advantage of not taking up too much space.
ठीक है। That means कि ये ज़्यादा स्पेस नहीं कंज्यूम करता है, that means इसमें स्पेस आपको ज़्यादा नहीं चाहिए होती है। जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, आपकी वॉल है, अंदर Darkroom है और बाहर आपका एंट्री या एग्जिट या फिर एक्सरे रूम भी ले सकते हैं अपन, या फिर आप यहाँ पे कॉरिडोर भी ले सकते हो, ठीक है। तो बात की है यहाँ पे आपने, ये रिवॉल्विंग टाइप में एक डोर है। जैसे आप यहाँ पे एंटर करोगे, एंटर करने के बाद में आपको क्या करना होगा, डोर को रोटेट करना होगा और इसका जो ओपन वाला पोर्शन है उसको आप Darkroom की साइड में लेके जाओगे, ठीक है। जैसे आप Darkroom के साइड में लेके जाओगे, then आप क्या कर सकते हो, अंदर की तरफ एंटर कर सकते हो। इसमें एरर आने के चांसेस कहाँ पे होते हैं कि आपका जो ये डोर होता है और जो वॉल होती है उनके बीच में यहाँ पे स्पेस पाया जाता है। स्पेस आपको इसलिए रखना होता है, अगर आप स्पेस नहीं रखोगे तो आपका जो डोर है वो मूव नहीं कर पाएगा, और अगर आप वहाँ पे स्पेस रखते हो तो स्पेस के कारण अंदर लाइट एंटर हो सकती है। That means ये एक इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। इस वजह से रिवॉल्विंग डोर बहुत कम काम में लिया जाता है, ठीक है। रिवॉल्विंग डोर समझ में आया, सिंपल है। जैसा कि आप पार्क और पब्लिक एरियाज़ के एंट्रेंस में देखते हो, इसमें एक ओपन पार्ट होता है, उसमें से आप एंटर करते हो, then उसको रोटेट करते हो डोर सिस्टम को, और अगर Darkroom में आपको अंदर एंटर करना है तो उस साइड आप ओपन पोर्शन को ले जाके वहाँ पे Darkroom में अंदर एंटर कर जाओगे, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। Now we will discuss about the third and last entrance, ठीक है, जिसका नाम है the labyrinth और मेज। अब इसमें क्या होता है, ठीक है, इसमें होता यह है कि जो आपका कॉरिडोर होता है, जैसे Darkroom है, Darkroom के बाहर का एंट्रेंस के जस्ट बाहर का जो कॉरिडोर होता है उसको थोड़ा घुमा दिया जाता है। That means उसके अंदर यहाँ पे एंगल्स दे दिए जाते हैं, उसको जिग जैग बना दिया जाता है, ठीक है। और जो आपकी कॉरिडोर की जो दीवारें होती है उनको ब्लैक कलर का कर दिया जाता है, जिससे क्या होगा कि बाहर से जो भी लाइट अंदर आएगी वो क्या होगी, सारी के सारी जो वॉल्स पे ब्लैक कलर का पेंट है वो एब्जॉर्ब कर लेगा उनको, ठीक है, रिफ्लेक्ट नहीं करेगा और अंदर तक लाइट नहीं पहुंच पाएगी, ठीक है। The labyrinth type entrance is by far best solution but it is more space consuming. ये बेस्ट सॉल्यूशन है, इसके अंदर आपके लाइट भी एंटर नहीं होती है और अगर रेडियोग्राफर जल्दी में हो तो वो भी अंदर एंटर कर सकता है, ठीक है। और जैसा कि आप लोगों ने लॉक एंट्रेंस में देखा कि वहाँ पे आपको बेल लगानी पड़ती है, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सिस्टम लगाने पड़ते हैं, तो यहाँ पे उनकी भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आप आसानी से अंदर प्रवेश कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, रेड लाइट का जो वर्किंग का होता है कि आप रेड लाइट एंट्रेंस पे लगाते हो, तो वो भी यहाँ पे आवश्यकता नहीं है। जब एक पर्सन अंदर वर्क कर रहा है तो उस वक्त दूसरा पर्सन भी आराम से एंटर हो सकता है, ठीक है। तो दैट मीन्स कि सबसे ज़्यादा एडवांटेज है इसके, लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है कि मोर स्पेस कंज्यूमिंग, इसमें स्पेस ज़्यादा चाहिए होती है, जगह ज़्यादा चाहिए। Labyrinth type entrance in which a zigzag type gallery like structure is formed at the entrance. Entrance के ऊपर एक गैलरी जो आपकी होती है, कॉरिडोर होता है, उसको जिगजैग के फॉर्म में बनाया जाता है। The side walls of the labyrinth entrance are black in order to exclude any reflected light. जो आपकी साइड वॉल्स होती है वो सारी की सारी ब्लैक कलर कर दी जाती है ताकि कोई भी लाइट रिफ्लेक्ट होके अंदर ना जा सके। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो कि एक तरफ आपका Darkroom है और एक तरफ कॉरिडोर है, बीच में जो गैलरी लाइक स्ट्रक्चर उसको जिग जैग में बना दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कम से कम चार एंगल दिए गए हैं 90 डिग्री के, ठीक है। जैसे आप एंटर करते हो, एंटर करने के बाद आपको 90 डिग्री पे घूमना है, देन दोबारा 90 डिग्री पे, देन दोबारा 90 डिग्री पे, एंड देन दोबारा 90 डिग्री पे। चार बार जब आप 90 डिग्री पे घूमते हो देन आप अंदर एंटर पाओ, कर पाओगे। तो ऑब्वियस सी बात है कि बाहर से अगर लाइट भी अंदर एंटर होती है तो उसको भी ये चारों एंगल क्रॉस करने होंगे, और ये चारों एंगल क्रॉस करने से पहले वो लाइट क्या हो जाती है, एब्जॉर्ब हो जाती है, बिकॉज ये सारी साइड वॉल्स कैसी होती है, ब्लैक कलर की जाती हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पे साइजेस बताई गई हैं कि मिनिमम कितनी होनी चाहिए। सो, आज अपना ये टॉपिक कंप्लीट होता है, दैट मीन एंट्रेंस आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम इसके नेक्स्ट कंपोनेंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you.